तो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करंगे PUBG Mobile Lite iButton का क्या यूज होता है और हम किस तरह से इसका यूज कर सकते हैं सायद आप मैंसे जायदा लोगों को इस बटन के बारे में नहीं पता होगा और आप मैंसे बहुत से लोग इसको एगनौर कर देते होंगे हम इस बटन को क तो आप हम बात करते हैं अपने पहले यूज की आपको पता होगा कि जब भी आपका टीमेट आपको लैंड कराता है तो आप अपनी स्क्रीन को मूब नहीं कर सकते हो और नहीं अपने आसपास के एनमी को देख सकते हो लेकिन आए बटन की हेल्प से ये कर सकते हो और अपने आसपास के एनमी को भी देख सकते हो जो कि आप देख पा रहे होंगे मुझे करते हुए और जायदा एनमी के होने पर वह से कल्टी भी मार सकते है तो चलिए बढ़ते हैं अपने next use की तरफ जिसका use आप grenade और smoke फेकने में कर सकते है आप लोग जिस तरह से grenade फेकते हो अपनी body को expose करके यह तरीका बिलकुल गलत है आपको ऐसा बिलकुल भी नहीं करना आपको इस्तेमाल करना है अपने eye button का जैसा कि आप देख सकते हो मैं अपनी body को बिना expose किये कर रहा हूँ इसके बाद बारी आती है हमारी third use की जो की है अपने enemy के head पर aim करने की जो की आप कर सकते हो अपने eye button को अपने cross air पर shift करके जैसा की मैंने कर रखा है ऐसा आप भी कर सकते हो जिससे आपका aim or accuracy बढ़ेगी और आप अपने enemy को आसानी से और अच्छे से मार पाएंगे जैसा की आप gameplay में देख सकते हो इसकी वजह से आपका close range काफी strong हो जाएगा और आपके सामने pro से pro player भी नहीं take पाएगा और आप देखंगे कि आपका gameplay काफी improve हो जाएगा और आप सामने वाले player का टकला 4 पाएंगे इससे पहले हम next use की बात करें उतने माव gameplay enjoy करें उसके बाद हम बात करंगे अगले next use के बारे में तो चलिए अब हम बात करते हैं अपने next use की जैसे की कई बार हमारा कोई गारी पीछा कर रही होती है और हमें उसे देख नहीं पाते तो i button की use से हम ऐसा easily कर सकते हैं इसके बाद आती है हमारे सबसे last use की जो की बहुत important है और काम करता है हमारी तीसरी आख की तरह जैसे की आप मी से बहुत से लोग सीधा भागते हैं और पीछे से मारे भी जाते होंगे और आपको गुसा भी बहुत आता होगा लेकिन i button की use से आप अपने पीछे आ रहे enemy को easily देख सकते है इतना ही नहीं आप 360 देख सकते है यानि की forward, backward and your left and right also hope you understand all uses of i button thanks for watching guys and keep supporting and also don't forget दिलदानी मारे